कुछ लोगों को बार बार गैस्ट्राइटिस का प्रॉब्लम होता है, पेट में इन्फेक्शन हो जाता है और देखा ये जाता है कि लोग बार बार दवाइयाँ खाते रहते हैं। मतलब कई बार ये डॉक्टर के पास आप विज़िट करते हो कि आपको पेट दर्द था, पेट ख़राब था, बहुत ज़्यादा गैस बन रही थी, दर्द हो रहा था, मतलब पेट की समस्या के कारण, और डॉक्टर आपको बोलते हैं कि आपको गैस्ट्राइटिस हो गया है या पेट का कोई इन्फेक्शन हो गया है। डॉक्टर आपको कोई दवाई लिख देते हैं और देखा ये जाता है कि बहुत सारे लोग वो दवाई रिपीट करते रहते हैं लगातार। जब भी उस तरह की कोई प्रॉब्लम उन्हें दिखती है या कोई सिमिलर symptoms उन्हें नज़र आते हैं तो वो medicine रिपीट कर लेते हैं। तो सबसे पहले मैं आप सबको एक बात बोलना चाहता हूँ कि ये आप ना करें, इससे आपको बहुत नुकसान होता है। एंटीबायोटिक रेजिस्टेंट तो डेवलप होता ही है और कई बार ये देखा जाता है कि आपको गैस्ट्राइटिस नहीं होता, दूसरी समस्याएं होती हैं, लेकिन एक कॉमन ह्यूमन साइकोलॉजी कहें या ह्यूमन नेचर कहें कि आप अपनी प्रॉब्लम्स को कनेक्टेड करते हैं, कोरिलेट करते हैं और फिर ऐसा मान के कि यही होगा और वो दवाइयाँ आप ले लेते हैं, तो बाद में इससे बहुत बड़े नुकसान होते हैं आपको। तो सबसे पहले मैं आप सबको ये क्लियर कर देना चाहता हूँ कि एंटीबायोटिक का लेफ़्ट राइट यूज़ गैस्ट्राइटिस में, यानी पेट की किसी भी प्रॉब्लम में, पेट की समस्याओं में आप जितने कम एंटीबायोटिक खाएंगे उतना आपका पेट ज़्यादा ठीक रहेगा। दूसरी कैटेगरी, यदि आपको गैस्ट्राइटिस की प्रॉब्लम से बचना है, पेट की समस्या से बचना है, तो एंटीबायोटिक के साथ साथ जो आप पेन किलर लेते हैं वो भी आप बंद करिए। तीसरा, यदि आपने अपनी गट को सेंसिटिव कर लिया है, सेंसिटिव कर लिया मतलब तम्बाकू खा के या बीड़ी पीकर या बहुत ज़्यादा तला भुना खाकर या बहुत ज़्यादा मीठा खाकर, तो फिर आपको बार बार गैस्ट्राइटिस होगा, बार बार वो symptoms आएंगे और आपका ठीक होना फिर बहुत मुश्किल हो जाएगा। हम बेसिक जो कॉज है, बेसिक जो कारण है गैस्ट्राइटिस का, उस पर हम ध्यान देते ही नहीं हैं और हम ट्रीटमेंट की तरफ बार बार ट्रीटमेंट बदलते हैं, डॉक्टर बदलते हैं या हम उस ट्रीटमेंट को रिपीट करते हैं। इससे आपकी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होगी और प्रॉब्लम बढ़ जाएगी। तो गैस्ट्राइटिस होने का जो रूट कॉज है आप उसको हिट करिए, उसको समझिए, आप पहचान करिए उसकी, तो फिर आपका गैस्ट्राइटिस कंट्रोल हो जाएगा, ठीक हो जाएगा। आप एक तो पानी पीने के मामले में थोड़ा सा सावधानी बरतें कि पानी साफ़ पिएं और आ, पानी से भी ये गैस्ट्राइटिस बार बार इन्फेक्शंस होते हैं। प्लस आ, खुले में आप खुले एरिया में जो गंदा एयर है या गंदा पानी है या रोड साइड जो आपका फूड है, आप उससे थोड़ा सा बचें, क्योंकि गैस्ट्राइटिस के पीछे कोई ना कोई इन्फेक्शन, कोई ना कोई viral बैक्टीरियल इन्फेक्शन का होना रीज़न होता है, या फिर एच पाइलोरिक पॉजिटिव होना एक रीज़न होता है।
दूसरा, यदि बहुत ज़्यादा आप शुगर इनटेक करते हैं, बहुत ज़्यादा आप रिफाइंड बॉइल्ड फूड खाते हैं, पैक्ड फूड खाते हैं, तो आप समझ लीजिए कि आपने अपनी गट को सेंसिटिव कर लिया है। फिर आपके गट बार बार यानी कि आपको गैस्ट्राइटिस या पेट के इन्फेक्शन या ई कोलाई बार बार होगा और उससे आपकी गट की जो health है वो डिटोरेट करेगी और गट आपका ख़राब होगा और फिर बार बार आप सिम्टम्स फेस करेंगे। तो ये तो रहे आपके सिम्टम्स और कॉजेज़, आप इसको मैनेज करिए। लेकिन फिर भी यदि किसी को गैस्ट्राइटिस, पेट दर्द की प्रॉब्लम है, दुखन होता है और इस तरह के सिम्टम्स को आपको रिपोर्ट होते हैं, तो फिर आप एक प्रोबायोटिक ले सकते हैं फाइव टू सेवन डेज़ के लिए और उसके साथ फिर एक मतलब antibiotic like Oflox OZ, but ये केवल फाइव डेज़ के लिए लेना होगा और डॉक्टर से परामर्श करके ही लें। डॉक्टर से परामर्श करके लें तो ज़्यादा अच्छा है, क्योंकि खुद से ये दवाई लेना कई बार हार्मफुल हो सकता है। बट नेचुरली गैस्ट्राइटिस को ट्रीट करने का सीधा सा तरीका है कि आप प्रोबायोटिक्स लें, आप फाइबर लें, पोहा खाएं, खिचड़ी खाएं, दलिया खाएं, अच्छे से पानी पिएं आठ से दस ग्लास। प्लस गैस्ट्राइटिस को नेचुरली भी ट्रीट किया जा सकता है, क्योंकि आप यदि आप अदरक और हल्दी एक लिमिटेड अमाउंट में जो डोज जनरली घर में ली जाती है वो आप अपने खाने में ले रहे हैं और शिमला मिर्च यदि आप खा रहे हैं तो आपको गैस्ट्राइटिस होने की संभावना कम हो जाती है। लेकिन फिर भी यदि किसी को ये बार बार समस्या होती है तो फिर इसके लिए लहसुन, प्याज, अदरक का चटनी, नेचुरल चटनी बनाई जा सकती है, शिमला मिर्च। और इस चटनी में आप यदि दो चम्मच आपका चटनी है तो फिर चार चम्मच कर्ड इसमें डालें तो आपको प्रोबायोटिक भी मिल जाएगा, आपका डाइजेशन भी होगा और आपके आ, का जो इन्फेक्शन है बॉडी के अंदर वो भी ट्रीट हो जाएगा, क्योंकि ये चटनी में आपका एंटीबैक्टीरियल, एंटीसेप्टिक्स और डाइजेस्टिव प्रॉपर्टीज़ होती हैं with the probiotics and that will be the natural medicine for the gastritis. पेट की प्रॉब्लम्स के लिए फिर एक नेचुरल medicine होगी। और यदि आपको वॉर्म्स हैं, कोई बैक्टीरियल viral इन्फेक्शन के साथ साथ पेट के कीड़े भी हैं, तो वो भी इस चटनी से फिर आपके फ्लैश आउट हो जाएंगे और आप देखेंगे कि तीन से पाँच दिन में ही आपको काफ़ी राहत हो गई है। बट आप फूड ठीक करिए, परहेज़ करिए और जो फूड आपको सेंसिटिव करता है आपकी गट को, उसको बंद करिए। Thank you very much and take care yourself.